हेलो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे itihas का लेसन नंबर दो, जिसका नाम है prachin vishwa की pramukh sabhyataएं। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि यदि आपने मेरा ये चैनल जिसका नाम Economic Analysis With Ashwani Kumar Gupta है को सब्सक्राइब नहीं किया, उसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और साथ दिए बेल आइकन बटन को दबाना ना भूलें, ताकि मेरे नए नए नोटिफिकेशन, नए नए वीडियो आप तक समय समय पर पहुंचते रहें। तो वीडियो शुरू करते हैं। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे लेसन नंबर दो, prachin vishwa की pramukh sabhyataओं के अंतर्गत प्रश्न नंबर एक, मिस्र के itihas को जानने के साधन कौन-कौन से हैं, मिस्र के itihas को कितने भागों में बांटा जा सकता है, मिस्र के लोगों की आर्थिक गतिविधियां कौन सी हैं और मिस्र की प्रशासनिक व्यवस्था पर प्रकाश डालना। तो ये हमने इस वीडियो में हमने पढ़ना है। तो शुरू करते हैं। पहला प्रश्न, मिस्र के itihas को जानने के साधन कौन-कौन से हैं? तो मिस्र के itihas को जानने के कौन-कौन साधन हैं? नंबर एक, पुरातत्व साधन, जिसमें हम समाधियां, मंदिर, अभिलेख, पिरामिड और भित्ति चित्र। दूसरा, साहित्यिक साधन, हेरोडोटस, मैनेथा और डायोडोस। तीसरा, आधुनिक साधन, जे एस ब्रेस्टेड और एडोल्फ एडोल एडोल्फ अमरान की जो पुस्तकें हैं, उन्होंने पुस्तकों में लिखे हैं, वो आ जाती हैं इसके अंदर। आगे आता है मिस्र के itihas को कितने भागों में बांटा जा सकता है, ये दूसरा प्रश्न है। तो मिस्र, मिस्र के itihas को तीन भागों में हम बांटते हैं। नंबर एक, प्राचीन काल, पिरामिड युग, चौंतीस सौ ईस्वी पूर्व से इक्कीस सौ साठ ईस्वी पूर्व तक। ईस्वी पूर्व मतलब जो ईसा हुए हैं उनसे पहले, मतलब ईसा से, ईसा के पैदा होने से पहले चौंतीस सौ ईस्वी पूर्व। दूसरा आता है मध्यकाल, सामंतवादी युग, इक्कीस सौ साठ ईस्वी से अठारह पंद्रह सौ अस्सी ईस्वी पूर्व तक। आगे आता है तीसरा नवीन युग, साम्राज्यवादी युग, पंद्रह सौ अस्सी ईस्वी पूर्व से छह सौ पचास ईस्वी पूर्व तक। इस प्रकार से हमने देखा मिस्र के itihas को हमने तीन भागों में बांटा। तो तीन भाग थे, प्राचीन काल, मध्यकाल और नवीन काल, या इसको कह सकते हैं पिरामिड युग, सामंतवादी युग और साम्राज्यवादी युग। अब हम पढ़ते हैं तीसरा प्रश्न, मिस्र के लोगों की आर्थिक गतिविधियों पर प्रकाश डालो, या आर्थिक गतिविधियां कौन-कौन सी थी। तो उत्तर आता है कि मिस्र के लोगों की आर्थिक गतिविधियां निम्न प्रकार की थी। नंबर एक, उद्योग धंधे। मिस्र के लोग नाव व जहाज निर्माण, मिट्टी के बर्तन, तांबे व कांसे के हथियार, कपड़ा, फर्नीचर आदि बनाने में कुशल थे। वे कागज बनाने व चिकित्सा का सामान बनाने में भी निपुण थे।
दूसरा आता है कृषि। मिस्र के लोग गेहूं, कपास, जौ, सण, अंजीर, खजूर, अंगूर आदि की खेती करते थे। तीसरा पशुपालन। मिस्र के लोग गाय, गधा, बंदर, मुर्गी, बैल आदि पालते थे। चौथा आता है व्यापार। मिस्र भारत और अरब के मसाले, रंग, तेल, पाउडर, चंदन आदि मंगवाता था। आंतरिक व्यापार नील नदी के द्वारा होता था। चौथा प्रश्न आता है, मिस्र की प्रशासनिक व्यवस्थाओं पर प्रकाश डालें। तो मिस्र की जो प्रशासनिक व्यवस्था थी वो कैसी थी? तो इसमें नंबर एक फराओ। फराओ को राजा राजा को कहते थे फराओ। असीम अधिकार प्राप्त होने के कारण फराओ एक स्वेच्छाचारी शासक था। उसे देवता के रूप में माना जाता था। उसे समझते थे कि ये हमारा भगवान है, हमारा देवता है। दूसरा बाजार वजीर, शासन को चलाने वाले, संचालित करने वाले, लगान वसूलने व आय और व्यय का पूरा ब्यौरा रखने का कार्य वजीर करता था। वजीर एक प्रकार से जो प्रधानमंत्री या मंत्री या मुख्यमंत्री होता था। परिषद, फराओं को परामर्श देने का कार्य सारू करते थे। सारू वृद्ध दरबारियों की अलग परिषद होती थी। जो वृद्ध होते थे, जो उम्र में ज़्यादा होते थे, वे उनको सारू कहा जाता था। वे जो है परिषद में थे और राजा को सलाह का कार्य करते थे, सलाह देते थे। आगे आता है सैन्य व्यवस्था। पहले स्थायी सेना नहीं थी, परंतु बारहवें राजवंश में फराओं ने स्थायी सेना रखना शुरू कर दिया था। आगे आता है प्रांतीय व्यवस्था। मिस्र काल में प्रत्येक प्रांत को नोम और उनके शासक को नोमार्क कहा जाता था। इनका चयन फराओं द्वारा किया जाता था। फराओं मतलब मैंने पहले बताया, राजाओं को कहते थे, राजा इनका चयन किया करते थे। आगे स्थानीय व्यवस्था। यह व्यवस्था सामंत के हाथ में होती थी, जो न्याय संबंधी कार्य करने का अधिकार रखता था। आगे न्याय व्यवस्था। न्याय के नियम कठोर थे। मुकदमे का फैसला तीन दिन के में करने का नियम था। अंग भंग करना, देश निकाला देना आदि दंड थे। न्याय फराओं द्वारा किया जाता था। तो ये हमने इसमें प्रश्न पढ़े हैं कि मिस्र के itihas को हमने जानने के क्या क्या साधन है, कितने भागों में बांटा जा सकता है itihas को, और आर्थिक गतिविधियां कौन कौन सी थी, तथा जो प्रशासनिक प्रशासनिक जो उनकी वो व्यवस्थाएं थी वो कौन कौन सी थी। तो हमने इसमें ये बातें पढ़ी। धन्यवाद। यदि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और मेरे चैनल को यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। साथ ही बेल आइकन बटन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे नए नए वीडियो नोटिफिकेशंस आप तक समय समय पर पहुंचते रहें। धन्यवाद।